Hello students and welcome to our YouTube channel Delhi Institute For Civil Services. I am your educator Nikhil Saini and I am in front of you with another video lecture. तो आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं Gandhi vs Ambedkar. आखिरकार मैं ये टॉपिक क्यों लेके आया हूँ और किस कॉन्टेक्स्ट में लेके आया हूँ? सो Gandhi vs Ambedkar का कॉन्टेक्स्ट है regarding untouchability and caste system. क्या एक्चुअली में इन दोनों के बीच में कोई आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट था? इसका हमें प्रमाण कहाँ से मिलेगा? किस तरीके से हम इस चीज़ को साबित करेंगे? तो इतिहास में थोड़ा पीछे जाते हैं और उस चीज़ के बारे में चर्चा करते हैं जहां से ये कॉन्फ्लिक्ट जो है बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पूना पैक्ट की। पूना पैक्ट 1932। पूना पैक्ट का बैकग्राउंड कुछ इस तरीके से है कि डॉक्टर Bhimrao Ambedkar ने डिमांड करी थी कि जो डिप्राइव्ड सेक्शन है, डिप्रेस सेक्शन है, उनके लिए सेपरेट इलेक्टोरेट होना चाहिए। तो सेपरेट इलेक्टोरेट को अगर मैं ब्रीफली समझाऊं तो इसका सिंपल कॉन्सेप्ट ये है कि अगर एक रिजर्व्ड जगह से सपोज कीजिए एससी या एसटी कोई वहां से कैंडिडेट चुनाव लड़ रहा है, वो उनके लिए सीट रिजर्व्ड है, तो इसी के साथ साथ वहां पे सिर्फ एससी एसटी कैटेगरी वाले लोग ही वोट डाल पाएंगे। तो इसके अंदर दोनों चीजें हो गई, वोटिंग राइट्स भी रिजर्व्ड हो गए और सीट्स भी रिजर्व्ड हो गई। इसे हम कहते हैं सेपरेट इलेक्टोरेट। इस चीज के ऊपर गांधी जी सहमत नहीं थे। गांधी जी को लगा कि इससे तो पूरी सोसाइटी डिवाइड हो जाएगी, इसके लिए वो यरवाड़ा जेल के अंदर ही, अ, अनशन पे बैठ गए और उन्होंने बोला कि नहीं, ये चीज़ नहीं हो सकती, हाँ हम सीट्स रिजर्व कर सकते हैं क्योंकि मैं मानता हूं कि untouchability भी है और डिस्क्रिमिनेशन भी है, बट अगर ऐसा कुछ हुआ तो चीज़ें स्ट्रेटिफाई हो जाएंगी, इंस्टीट्यूशनलाइज हो जाएंगी और वो मैं नहीं चाहता। अल्टीमेटली Ambedkar साहब को झुकना पड़ा और एक पैक्ट साइन हुआ जिसका नाम था Poona pact. Poona pact sign हुआ between Madan Mohan Malviya as well as doctor Bhimrao Ambedkar. इन दोनों के बीच में यह पैक्ट साइन हुआ। तो यहां से हम एक चीज जान पाते हैं कि इन दोनों के व्यूज काफी अलग थे regarding untouchability and caste system. But आगे जाने से पहले मैं एक चीज क्लियर कर दूं कि भले ही दोनों के व्यूज अलग थे, दोनों के तरीके अलग थे, स्ट्रेटेजी अलग थी, पर दोनों का एम एंड ऑब्जेक्टिव एक ही था। वो क्या? तो वो था कि untouchability को खत्म करना, डिस्क्रिमिनेशन को खत्म करना। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं Mohandas Karamchand Gandhi, that is Mahatma Gandhi के अप्रोच के बारे में। So Mahatma Gandhi was not against caste system. Mahatma Gandhi किसी भी तरीके से Caste System के अगेंस्ट नहीं थे। उनका मानना था Caste System वाला सही है, चीजें सारी अच्छी हैं। वो जो अपोज कर रहे थे वो थे untouchability. वो कहते थे कि ये जो डिस्क्रिमिनेशन आप कर रहे हो ये गलत है। सो Caste System अपने आप में गलत नहीं, बट जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है वो गलत है।
दूसरी, इन्होंने अप्रोच की जब बात करी तो इन्होंने कहा कि जो डिप्राइव्ड सेक्शन है उन्हें नॉन वायलेंस और सत्याग्रह का उपयोग करना चाहिए। ठीक है, मोरल परसुएशन, दैट इज जो अपर कास्ट है जहां से डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, जहां से प्रॉब्लम आ रही है, जो इक्वालिटी का दर्जा इन्हें नहीं दे रहे, वहां पे नॉन वायलेंस का प्रिंसिपल इस्तेमाल करना चाहिए और सत्याग्रह का प्रिंसिपल इस्तेमाल करना चाहिए रादर देन वायलेंस। इनका मानना था कि उनकी अंतर आत्मा को जगाओ, उनकी कॉन्साइंस से अपील करो कि ये जो आप कर रहे हो ये बहुत गलत कर रहे हो। तो ये इनका अप्रोच था। सो इनका अप्रोच बेसिकली सत्याग्रह के ऊपर ही बेस था, जो हमने नेशनल मूवमेंट के अंदर भी देखा। इनकी स्ट्रेटेजी की बात करें तो किस तरीके से अपलिफ्ट किया जाएगा, क्या काम किया जाएगा, कोई तो मेथड होगी, कोई तो अप्रोच होगी। तो इन्होंने अपनी स्ट्रेटेजी देते हुए कहा कि हमें कंस्ट्रक्टिव वर्क करना है। इन्होंने बोला कि हमें सेल्फ रिलायंस पे काम करना है। सो जो डिप्राइव्ड सेक्शन है उनको एजुकेशन देना है, उनके लिए बेहतर चीज़ें डेवलप करनी है। सो हमें हमेशा कंस्ट्रक्टिव वर्क पे ध्यान देना है, सेल्फ रिलायंस पे ध्यान देना है। ये इनकी स्ट्रेटेजी थी। सो हम देख सकते हैं कि Mahatma Gandhi को हम इस तरीके से जो है कंक्लूड करेंगे regarding their ideas about untouchability and caste system. अब अगले हमारे थिंकर की तरफ चलते हैं, that is doctor Bhimrao Ambedkar. Doctor Bhimrao Ambedkar का क्या कहना था, बड़े ही इंटेलेक्चुअल व्यक्ति थे, हर एक चीज को बड़ी बारीकी से परखते थे। तो सबसे पहले तो डॉक्टर Bhimrao Ambedkar जो है वो Caste System के अगेंस्ट थे। डॉक्टर Bhimrao Ambedkar ने कहा कि अगर हम Caste System को ही हटा दें तो untouchability वाला मैटर ही नहीं रहेगा। डॉक्टर Bhimrao Ambedkar ने यह कहा कि अगर दूसरा नाम हटा दिया जाए, कि सपोज कीजिए मैं निखिल हूं, मैं Nikhil Saini वर्ड यूज करता हूं, तो सिर्फ मेरा नाम निखिल हो और सैनी वर्ड वहां से हट जाए तो क्या होगा, तो आप किसी तरीके से डिस्क्रिमिनेट ही नहीं कर पाओगे किसी व्यक्ति को, आपकी खुद की आइडेंटिटी भी डाइल्यूट हो जाएगी, अगले की आइडेंटिटी भी डाइल्यूट हो जाएगी। तो ये बात करते थे annihilation of caste की Caste System को ही जो है उखाड़ के फेंक देना चाहिए, यही सारी फसाद की जड़ है। दूसरी जब इनकी अप्रोच की बात करते हैं तो इन्होंने कहा नहीं, असर्टिव एंड ऑर्गेनाइज्ड अप्रोच होना चाहिए। जैसे इन्होंने टेम्पल एंट्री मूवमेंट चालू किया, इनका सीधा कहना था कि नहीं, नॉन वायलेंस और सत्याग्रह से कुछ नहीं होने वाला, जिन्होंने हमारा डिस्क्रिमिनेशन किया, जिन्होंने हमको एक्सप्लॉइट किया, हम कब तक उनकी मोरल कॉन्साइंस को जगाते रहेंगे, कब तक उनकी अंतर आत्मा के बारे में बात करते रहेंगे, डिस्क्रिमिनेशन तो हमारे साथ हुआ है, अब इसके बाद कितने हद तक जाके हमें इस तरीके की चीजें करनी है। तो इन्होंने कहा कि असर्टिव अप्रोच होना चाहिए और ऑर्गेनाइज्ड अप्रोच होना चाहिए, जो कि इनकी मेथडोलॉजी में भी आपको देखने के लिए मिलेगा, इनकी स्ट्रेटेजी में भी आपको देखने के लिए मिलेगा। स्ट्रेटेजीज की जब हम बात करते हैं तो ये चाहते थे कि पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन ज्यादा से ज्यादा मिले, जो कि हम देख सकते हैं कि इनकी डिमांड क्या थी कि सेपरेट इलेक्टोरेट मिले डिप्रेस सेक्शन को, सेपरेट इलेक्टोरेट मिले डिप्राइव्ड सेक्शन को। ये इनकी डिमांड थी। क्यों? क्योंकि मैं हर बार ये चीज आपको कहता हूं कि जिस भी चीज का लीगल सोल्यूशन नहीं हो सकता उसका पॉलिटिकल सोल्यूशन हो जाएगा।
अगर आप कोई चीज लीगली डिमांड नहीं कर सकते तो उसको पॉलिटिकली डिमांड करिए। आप अपनी सरकार पे प्रेशर बनाइए, आप वहाँ जाके अपने जो प्रतिनिधि हैं, आपके जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, या तो पार्लियामेंट के अंदर या स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर, उनके थ्रू अपनी बात रखिए। तो यहाँ पे अगर पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन होगी डिप्राइव सेक्शन की, तो वो पार्लियामेंट के अंदर जो लॉ मेकिंग होगी या फिर जो क्वेश्चन आवर होगा उसके अंदर इफेक्टिवली पार्टिसिपेट कर पाएँगे और बता पाएँगे कि हमारी दिक्कत क्या है। आगे चलें तो लीगल रिफॉर्म्स की इन्होंने बात करी कि जो लॉज हैं, लॉज थोड़े से स्ट्रिंजेंट होने चाहिए, थोड़े स्ट्रिक्ट होने चाहिए। इन्हीं लाइंस पे हमने अलग-अलग तरीके के लॉज भी बनाए आगे जाके, जिसके अंदर पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉ की अगर हम बात करें so that is civil rights act, और दूसरे की अगर हम बात करें prevention of atrocities S C S T act, ठीक है। तो ये दो एक्ट की बात करें, ये लीगल रिफॉर्म्स हैं, ये उनकी पोजीशन को स्ट्रेंथन करते हैं। तो ये अप्रोच थी Dr. Bhimrao Ambedkar की। दोनों के अप्रोच में डिफरेंस क्या था? एक विश्वास रखते थे नॉन वायलेंस में, दूसरे बोल रहे थे नहीं असर्टिव, हमें असर्ट करना है अपने आप को। एक की मेथडोलॉजी क्या थी? एक की मेथडोलॉजी थी कंस्ट्रक्टिव वर्क, कि हमें क्या करना है, सहायता करनी है। दूसरे की मेथडोलॉजी क्या है कि political reforms, political representation and legal reforms. तो यहाँ पे इन दोनों की अप्रोच में ये थोड़ा मेजर डिफरेंस था। इसी के साथ साथ हम बात करें तो Caste System के ऊपर व्यूज क्या थे? Mahatma Gandhi Caste System के अगेंस्ट नहीं थे, जबकि हम बात करें Dr. Bhimrao Ambedkar की, इनका मानना था कि Caste System को जड़ से उखाड़ के फेंक देना चाहिए। अब क्लास कंक्लूड करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगा, तो जुड़े रहिएगा एंड तक, बट उससे पहले दो तीन इनपुट मैं मेरी तरफ से भी देना चाहूँगा, ठीक है। एक बहुत ही बड़े थिंकर ने कहा है कि भारत में नीचे से नीचे माने जाने वाली जाति भी अपने नीचे एक और जाति ढूंढ लेती, ठीक है। ये हम कोट कर रहे हैं। क्या कहा है कि भारत में नीचे से नीचे माने जाने वाली जाति भी अपने नीचे एक और जाति ढूंढ लेती है। मतलब Caste System की जो हायरार्की है वो इतनी ज्यादा स्ट्रांग है और इतनी ज्यादा स्ट्रेटिफाइड और इंस्टीट्यूशनलाइज्ड है कि अगर हम बात करें एससीज की, तो एससीज के अंदर भी हायरार्की है कि कौन अपर एससी कौन लोअर एससी। तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए, इंडिया के डेमोग्राफी को ध्यान में रखते हुए, इंडिया की हिस्ट्री, सोसाइटी को ध्यान में रखते हुए आपको मुझे इस चीज का आंसर देना है, कमेंट करना है और कमेंट में मुझे यह बताना है कि आपके according which approach is best, कौन सी अप्रोच बेस्ट है, Dr. Bhimrao Ambedkar की बेस्ट है या Mahatma Gandhi की बेस्ट है। और कमेंट करते हुए आपको अपना रीजन भी देना है, ठीक है। तो एनालिटिकल एबिलिटीज डेवलप कीजिए अपनी, sorry analytical capabilities develop, so analytical capabilities अपनी डेवलप कीजिए और मुझे पूरा रीजन दीजिए, मुझे बताइए कि आपको ऐसा क्यों लगता है। So thank you very much for watching. I hope you like this video lecture. अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much.